हारुन्स फोटिलिटी एंड आईवी एफ सेंटर स्वास को लेकर आज इंसान सबसे ज्यादा परिशान है महिलाओं की गायनिक समस्याओं का संपूर्ण समाधान के लिए हारुन्स फोटिलिटी एंड आईवी एफ सेंटर अब आपको प्रिग्नेंसी प्लानिंग से लेकर डिलिवरी तक के सभी जरूरी जानकारी वा किसी भी प्रकार के इलाज वा दवायों के लिए हारुन्स फोटिलिटी एंड आईवी एफ सेंटर अब आपको लाखों रुपे खर्च कर मेंलेंड जानकी भी जरूरत नहीं तमाम गायनिक सॉलूशन्स के लिए ग्यारा चर्मा हॉस्पिटल के पास है अरुन्स फोटिलिटी एंड आईवी एफ सेंटर एक से एक आधुनिक उपकर्णों और पूरी सुरच्छा के साथ आपके प्राइविसी को ध्यान में रखते हुए डॉक्टर्स वज साइंटिस्स से कंसल्ट करे सभी सुविधाओं से लैस अरुन्स फोटिलिटी एंड आईवी एफ सेंटर आपके लिए लाई है एक और फैसिलिटी अब आप एर्थ्री अम्बियंस मॉल में शादियां जनम दिन से लेकर हर किस्म की पार्टियां की भी बुकिंग कर सकते हैं पहतरिन लोकेशन, खुबसुरट डेकोरेशन, उंदा सर्विसेज और फस्क्लास हॉस्पितालिटी के ली याद रखे एर्थ्री अम्बियंस मॉल पहले ही डिन से लोगों के दिल जीतने वाली अंडमान में एक मात्र मॉल एर्थ्री अंडेंस मॉल पुचेंस के लिए स्क्रीन करों याटईए नमडरों पार संपने अच्रिकॉल्ग का शोर्वा, इंचनल कोईस्स्ट आखनाइच्ट अन्मान ए्निकोबराइस. चीज़ किने एंट कुछाइच्ट इया कोई विवस्ट पाल टैनल आव इनुट इच्ट पेग्स, प्रक म्यांचेट आब बेग्स प्रफया कि पीचट प्रक्रत इड़े हैं. और सिवर में आप सभी का स्वागत करती हैं। प्रतिस्चित संसद रत्न पुरसकार के लिए चुना गया है। प्रतिस्चित संसद रत्न पुरसकार मिल चुका है। यह पुरसकार उन्हें 17 फरवरी 2024 को नई दिल्ली में चार अन्य संसदों के साथ प्रदान किया जाएगा। संसद रत्न पुरसकार हर साथ शिर्ष प्रदाशन करने वाले संसदों को उनके प्रदाशन के अधार पर प्रदान किये जाते हैं। शीकुल्दीप्राशर्मा जी अंडमान निकोबार वीब समु के पहले और एक मात्र सांसद है जिन्हें अंडमान निकोबार वीब समु के संसद सदस्य के रूप में तीन बार यह प्रतिश्चित पुरसकार मिला है। अपार वीब समंसिक में तीन बार वीब सम्स हां प्रुपित शमर कोबार वीब सम्स्दचित रहां है खायँ it शीक कुल्दीप राय शर्माजी लोक सभा में अंडमान निकोबार ग्वीप समू के लोगों से संबंदित बहत्वपूर्ण मुद्दे उठाते रहे हैं चाहे वह Union Territory प्रशासन के विभिन विभागों में विभिन रिक्त पदों को भरना हो या ग्वीपों में स्वास्त देख बात सुविधाय बनाना हो श्री कुल्दीप्राइशर्माजी ने एक से अधिक अफसरों पर संसग में ऐसे महत्वपूर्ण मुद्दों को उठाया है इंफो इंडिया से बात करते हुए श्री कुल्दीप्राइशर्माजी ने कहा कि उन्हें खुशी है कि उनकी कड़ी मेहनत को पहचान मिली है और उन्हें तीसरी बार प्रतिष्ठित संसद रत्म पुरुसकार के लिए चुना गया है उन्होंने अंडमान निकोबाद वीप समूग के लोगों से संबंदित मुद्दों को लोकसभा में उठाने का वादा किया संसद सदस्यने पिछले लगभग पांच वर्षों में अंडमान निकोबाद वीप समूग के लोगों के कई प्रमुक्त मुद्दे उठाए हैं जैसे कि प्रशासन में लगभग 10,000 पदों को भरना जो पिछले 10 वर्षों से खाली पड़े थे अंडमान के लिए एम्स सूपर स्पेशिलिस्ट डॉक्टरों को प्रती नियुक्ती पर अंडमान भेजा जा रहा है सभी पी एचसी में अडरा साउंड रटलैंड परियोजिना को पूरा करना और धने खाड़ी बांग वेब पानी इस्थाननत्र करना फ्लैट पे की जल परियोजिना को पूरा करना सिपी घाट मीठे पानी की जील का निर्मान कार्य पूरा बिजली विभाद का नीजी करण नहीं करना आंगन बाड़ी और आशा कार्य करताओं का वेतन बढ़ाना 61 से पूर्व अतिरिक्त भूमी के सभी छूटे गए मामलों को नियमित करना अंडमान और निकोबार वीब समू के सभी भूमी ही लोगों को 200 वर्ग मीटर भूमी प्रदान करना 2012 से पहले के सभी अतिक्रमणों को नियमित करे डिगलीपूर से पूरी तक दूसरी ओ एफसी केबल विछाना केंद्रिय विश्व विद्याले का निर्मान कचाल निवासियों का पुनरवास सभी डेली एटेड मजदूर का नियमिती करन सभी डियारम्स को वन थर्ड वेटन देना अंडमान निकोबार लोग सेवा आयोक का निर्मान पोब्ले मुनिसिपल काउंसल के 1195 अंकस्मिक कर्वचारियों की सेवाओं का नियमिती करन चाटम बन्बू फ्लैक ब्रिज का निर्मान करना विध्वा एवं व्रिधा वस्था पिंचन को 100 उपैसे बढ़ाएं तटियर एखा के साथ वैकल्पिक राजमान का निर्मान मिनी बेस से मीठा खाडी तक पुल मिडल स्ट्रेट क्रिक ब्रिज को पूरा करने के लिए द्वीपो में उडान योजना की शुरुवात उत्तर पुर्व की तरा द्वीपासियों को हवाई सबसेडी प्रदान करना द्वीपासियों के लिए हवाई एम्बुलेंस उपलत करना दक्षन पुर्व देशों के लिए अंतर राश्ट्रिय उडाने शुरू करना पोर्ट प्लेयर से मदुरै, कोची, राची के लिए सीधी उडाने, पोर्ट प्लेयर में रात्री उडाने शुरू, एंड़िज फोर का ततकाल समापन, चिकित्सा अपात स्थिती के दोरान अंड़मान निकोबार वीप समू के स्ट्रेचर रोग्यों के लिए विशेश रिया अंड़मान निकोबार वीप समू का बजट 5987 करोड से बढ़ा कर 25,000 करोड और कई गुना अधिक, यह मानेता संसद्य कारवाई में उनके असाधारन योगदान को दिखांकित करती है, और वीपों के लोगों की सेवा करने के प्रति उनकी गहरी प्रतिबधता को दर्शाती इस वश भी तीसरी बार संसद्रत पुरसकारों के लिए स्री कुल्दी प्राय शर्माजी का चयन लोगसभा में उनके उतक्रिष्ट प्रदर्शन का प्रमाण है, उन्होंने ना केवल संसद्य बहसों में सक्रिय रूप में भाग लिया है, बलकि एक संसद्य सदस्र के पहन में उच इस तर के रिवा साइकता का भी प्रदर्शन किया है, उनकी उपलब्दिया व्यक्तिकत मानेता से परे हैं जो भारत भर में उनके समक्षों के लिए संसद्य मामलों के प्रभावी ढंग से योगदान करने और उतक्रिष्टता प्राप्त करने का एक चमकदार उदारन स्थापित करती हैं, संसद रत्म पुरसकार जिसे संसदों के लिए सरवच सम्मानों में से एक माना जाता है, उन लोगों को दिया जाता है, जो अपनी भूमिकाव में अनुकर्णिय सबर्पन और छमता प्रदर्शित करते हैं इस वर्ष के संसद रख गुरुसकारों के प्रतिस्ठित प्राप्त करताओं में बीजेपी के सुकांत मजुबदार शिव सेना के स्रिकांत एकनाथ शिंदे, बीजेपी के सुधिर गुपता, राकाप पाप के अनमोर राम सिंग कुल है और कॉंगरेस के स्री कुल्दी प्राय इसे के साथ मैं निता नियूज अंडबान 24-7 से आज के सकड़ी से विदा लीती हूँ, नमश्कार